हेलो, सभी को नमस्कार, गुड मॉर्निंग सभी बच्चों को। आप सभी का स्वागत है Destiny Commerce Academy पर। ठीक है, तो चलिए जी अब हम लोग करते हैं अपने टॉपिक को शुरू। और हमने पिछली क्लास में किसके बारे में पढ़ा था? हमने पिछली क्लास में Development के बारे में, यानी कि विकास के बारे में हमने पढ़ लिया था। ठीक है ना, पिछली क्लास के अंदर हमने किसके बारे में <clears throat> विकास के बारे में पढ़ा था। और आज हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे? growth के बारे में, वृद्धि के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि आखिर वृद्धि है क्या। ठीक है ना, क्योंकि चाहे विकास हो चाहे growth हो, वृद्धि हो, इन दोनों का मतलब किससे लिया जाता है? आगे बढ़ने से लिया जाता है। किससे लिया जाता है? इनका मतलब होता है आगे बढ़ना, आगे बढ़ने से लिया जाता है। ठीक है, तो <clears throat> वृद्धि का अर्थ है बढ़ना या फैलना। वृद्धि का मतलब क्या होता है? आगे बढ़ना या फैलना। ठीक है, तो जो कोई भी प्राणी हो उसके अंदर उसके आंतरिक और बाह्य अंगों का बढ़ना क्या कहलाता है भाई? वृद्धि कहलाता है। चाहे कोई भी प्राणी हो वो, चाहे वो मानव हो, चाहे इंसान हो, या फिर वो चाहे कोई पशु हो या कोई पक्षी हो, है ना। तो <clears throat> मानव हो चाहे पशु हो या पक्षी हो, क्या होता है उसके अंदर के अंग बढ़ते हैं। हमारे भी तो बढ़ते हैं। एक बच्चे का जो हाथ है वो किसी भी चीज को उठाने में सक्षम नहीं होता, लेकिन जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है हाथ के अंदर क्या आ जाती है कि हाथ के अंदर एक, आप यूं कह सकते हो कि परिपक्वता, मैच्योरिटी आ जाती है और वो उस चीज को उठा सकता है। कोई भी वजन वाली चीज होगी बच्चा नहीं उठाएगा। वजन क्या, बच्चा तो पेन भी उठाने में ढंग से सक्षम नहीं होता, लेकिन बाद में धीरे धीरे उस पेन को उठाने लग जाता है, किताब को उठाने लग जाता है। बच्चे अपने खिलौने को उठाते हैं, उनको अरेंज कर देते हैं, रख देते हैं वापिस। तो कोई भी प्राणी हो, जब उसके अंदर के शरीर के आंतरिक अंग बढ़ेंगे और बाह्य अंग बढ़ेंगे, यानी कि बाहर के अंग। अब हाथ की हड्डी बढ़ गई, क्या बढ़ गई? हाथ की हड्डी तो बढ़ गई। हाथ की हड्डी के बढ़ने के परिणाम स्वरूप क्या होगा? हाथ के आकार में परिवर्तन आ जाएगा, आएगा ना। एक तो आप छोटे बच्चे का हाथ देख लो, छोटा सा होता है और बिल्कुल सॉफ्ट होता है, है ना, फ्लेक्सिबल सा होता है। और एक आप लोग अपने हाथ को देखिए, <clears throat> हमारा हाथ क्या है, हड्डियां कड़ी हैं, हाथ का आकार बड़ा हो गया है। तो शरीर के आंतरिक अंग और बाह्य अंग जब ये बढ़ते हैं तो इनको क्या बोलते हैं भाई? इसको वृद्धि बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? वृद्धि बोलते हैं। और जब ये वृद्धि होती है, जब ये वृद्धि होती है, हाथ का आकार बढ़ जाता है, तो फिर क्या हो जाता है? विकास हो जाता है। यानी कि जो काम बच्चा पहले नहीं कर पा रहा था वो अब कर पाएगा, है ना। बच्चे के पैर की हड्डियां बढ़ गई, पैर मजबूत हो गया। अब क्या हो रहा है कि बच्चा जब पैर मजबूत हो गया तो बच्चा चल पा रहा है। पहले बच्चा नहीं चल पा रहा था, है ना, बच्चे ने केवल बैठना सीखा था, अब बच्चा खड़ा भी हो पा रहा है और चल भी पा रहा है। तो ये जब आंतरिक और बाह्य अंग जब बढ़ेंगे तो उनको हम लोग क्या बोलते हैं? वृद्धि।
<clears throat> उसके बाद यह शारीरिक परिवर्तन की ओर संकेत करती है। किसकी ओर संकेत करती है? शरीर के परिवर्तन की ओर, है ना, फिजिकल चेंज की ओर ये परिवर्तन करती है। हमारे शरीर के अंदर परिवर्तन होता है वृद्धि के बाद, है ना। अब जैसे मैंने आपको बताया था पिछली क्लास के अंदर, एक पेड़ है, जब आप पेड़ लगाते हो तो क्या करते हो, पहले धरती के अंदर बीज बोते हो, जैसे जैसे बीज अंकुर फूटता है एक छोटा पौधा बनता है, छोटे पौधे से बड़ा पौधा बनेगा और बड़े पौधे से एक दिन तीन चार साल पांच साल के बाद क्या एक बड़ा पेड़ बन जाएगा। तो ये जो पेड़ है ये कैसे बना? ये पेड़ के अंदर जो फिजिकल परिवर्तन हुए हैं, पेड़ का आकार बढ़ गया, पेड़ का शरीर क्या है आपको पता है, तने हैं, पत्ते हैं, फल है, जो भी उसके ऊपर लगेंगे। तो हमारे शरीर का भी तो आकार बढ़ता है। एक जब बच्चा जन्म लेता है तो बच्चे का जो लंबाई है, बच्चे की लंबाई कितनी होती है? 19 से 20 इंच तक होती है जब एक बच्चा जन्म लेता है। बच्चा लगभग 19 से 20 इंच तक का होता है, 19 से 20 इंच तक का। लेकिन किशोरावस्था तक आते आते बच्चे की जो लंबाई जो है वो अपनी पूर्ण अवस्था में आ जाती है। जैसे मान लो लड़की है, अगर वो 5 फुट की है या 5 फुट 2 इंच की है, किशोरावस्था के अंदर लड़की की लंबाई ये हो गई, उसके बाद लंबाई कभी भी नहीं बढ़ेगी, यहाँ पर क्रॉस मार दो, वृद्धि नहीं होगी, लंबाई नहीं बढ़ेगी, है ना। लड़का है, लड़का 6 फुट का हो गया, अब लंबाई थोड़ा ना बढ़ेगी। अब मान लो लंबाई धीरे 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 बढ़ती रहे, भाई हर महीने लंबाई बढ़े, हर साल बढ़े, तो फिर बताओ आप कहाँ पहुंच जाओगे, है ना। अब तो फिर हो जाएगा 15-16 फुट के हो जाओगे। तो ये लंबाई जो है ये तभी तक ही बढ़ती है जब तक किशोरावस्था है। हाँ, लेकिन अगर आप भार की बात करते हो तो <clears throat> भार तो आप कभी भी बढ़ा सकते हो, वेट आप कभी भी अपना बढ़ा सकते हो, कभी भी घटा सकते हो। भार को बढ़ाया भी जा सकता है, घटाया भी जा सकता है। हमारी हड्डियां 206 हो जाती हैं कभी किशोरावस्था तक। अब ये थोड़ी ना कि 206 से आपकी डिक्रीज होनी शुरू हो जाएगी या इंक्रीज होनी शुरू हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। 206 के 206 ही रहेगी। जब एक बच्चा जन्म लेता है ना, तो बच्चे के शरीर के अंदर जो हड्डियां होती हैं वो कितनी होती हैं? 270 हड्डियां होती हैं बच्चे के शरीर में जब वो जन्म लेता है, है ना। हम लोग पढ़ेंगे इसको शारीरिक परिवर्तन में आगे अच्छी तरह से, यहाँ तो थोड़ा शॉर्ट में आपको समझा रही हूँ मैं। उसके बाद जब बच्चा बाल्यावस्था में आता है 6 से 12 साल, तो बच्चे के शरीर में हड्डियों की संख्या 350 हो जाती है, ठीक है। उसके बाद जब किशोरावस्था के अंदर आता है तो हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है जी? 206 हो जाती है। यानी कि जो हड्डियां पहले कम थी वो बाल्यावस्था के अंदर बढ़ गई। फिर क्या हुआ, बाल्यावस्था के अंदर हड्डियों का अस्थिकरण भी होता है, दृढ़ीकरण भी, हड्डियां आपस में जुड़ भी जाती हैं और मजबूत भी हो जाती हैं। इसको क्या बोलते हैं, इसको इसके बाद हड्डियां कितनी हो जाती है, 206 हो जाती है। तो ये किसकी ओर संकेत करती है, शरीर के परिवर्तन की ओर क्या करती है भाई, संकेत करती है। ओके, यह एक जैविक प्रक्रिया है। यह क्या है, एक जैविक प्रक्रिया है। जैविक प्रक्रिया का मतलब क्या होता है भाई, यह एक, एक मिनट, बायोलॉजिकल प्रोसेस है। जैविक प्रक्रिया का मतलब क्या होता है कि ये जो शरीर हमारा बढ़ता है, ये क्या है? ये एक बायोलॉजिकल प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है अभी? बायोलॉजिकल। क्योंकि <clears throat> देखो भाई, हमारे शरीर का बढ़ना, हड्डियों का बढ़ना, मांसपेशियों का मजबूत होना, शरीर के आंतरिक अंगों का बढ़ना, ये सब कुछ बायोलॉजिकल है, ये जैविक प्रक्रिया है जो किसके अंदर पाई जाती है? सभी जीवों में पाई जाती है। जितने भी जीव है ना, सभी के अंदर ये प्रोसेस पाई जाती है, बायोलॉजिकल प्रक्रिया है ये, जितने भी जीव है ये सभी के अंदर पाई जाएगी। तो आप क्या कह सकते हो कि यह एक जैविक प्रक्रिया है, यानी कि बायोलॉजिकल ये एक प्रोसेस है जो सभी जीवों के अंदर पाई जाती है। ओके, उसके बाद देखो, किसी भी प्राणी में विकास तो पहले होता है और वृद्धि बाद में होती है। कोई भी प्राणी हो, मैंने आपको कहा था कि गर्भ के अंदर बच्चे की वृद्धि पहले होती है या विकास, गर्भ में बच्चे का विकास पहले होता है। वो कैसे? जब एक तो होता है पितृकोश, एक तो होता है पितृकोश और एक होता है कौन सा? मातृकोश। जब पितृकोश और मातृकोश मिलते हैं तो गर्भ के अंदर एक बीज बनता है और इस बीज को क्या बोलते हैं? जाइगोट बोलते हैं। जाइगोट नाम का गर्भ के अंदर एक बीज विकास होता है, इस बीज का विकास होता है, ये बीज विकसित होता है, गर्भ के अंदर डेवलप होता है ये बीज, ठीक है। फिर जब ये बीज बन गया जाइगोट नाम का गर्भ के अंदर, तो फिर क्या होता है, आगे आगे बच्चे के शरीर निर्माण की प्रक्रिया शुरू होती है। और आपको पता है वृद्धि, वृद्धि तो शरीर के निर्माण से संबंधित है, तो गर्भ के अंदर बच्चे का विकास पहले होता है और वृद्धि कहाँ होती है जी? बाद में होती है। वृद्धि गर्भाधारण के लगभग दो सप्ताह के बाद प्रारंभ होती है, यानी कि चौदह दिन से लेकर आप यूं कह सकते हो कि बीस वर्ष की आयु के बाद वृद्धि रुक जाती है। जब गर्भ में बच्चा चौदह दिन का होता है, दो सप्ताह लगभग चौदह दिन, जब गर्भ में बच्चा चौदह दिन का होता है तो बच्चे के अंदर वृद्धि क्या हो जाती है? वृद्धि स्टार्ट हो जाती है, यानी कि ग्रोथ स्टार्ट हो जाती है। लेकिन जब बच्चा बीस साल का होता है तो वृद्धि की प्रक्रिया रुक जाती है। वृद्धि की प्रक्रिया क्या हो जाती है? रुक जाती है। तो गर्भाधारण के दो सप्ताह से लेकर बीस साल तक लगातार वृद्धि की प्रक्रिया चलती है। बच्चा मैच्योरिटी को धारण करता है और जैसे ये जब वृद्धि रुक जाती है तो बच्चे की मैच्योरिटी भी रुक जाती है। आप यूं कह सकते हो कि जब वृद्धि शांत हो गई तो मैच्योरिटी भी क्या हो जाती है? शांत हो जाती है। ठीक है अभी उसके बाद अब हम लोग बात करते हैं आगे कि सोरेनसन क्या कहता है इस बात के बारे में। सोरेनसन का क्या विचार है? सोरेनसन कहता है कि जो अभिवृद्धि है, यानी कि अभिवृद्धि कह लो चाहे वृद्धि कह लो, उन दोनों बातों में कोई फर्क नहीं है। कि जो ग्रोथ शब्द का प्रयोग शरीर के लिए और उसके अंगों के भार और आकार में वृद्धि के लिए किया जाता है। जो ये ग्रोथ शब्द है ना, इसका प्रयोग हम लोग क्यों करेंगे कि शरीर के और उसके अंगों के अंदर भार बढ़ेगा और आकार बढ़ेगा, उसकी वृद्धि के लिए किया जाता है। इस वृद्धि को नापा या तोला जा सकता है।
ठीक है ना। ये जो ग्रोथ होती है ना, ग्रोथ होती है, आप इसको नाप भी सकते हो और ग्रोथ को आप लोग तोल भी सकते हो। इसको नापा भी जा सकता है और इसको तोला भी जा सकता है, ठीक है ना, दोनों काम किए जा सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो, क्योंकि देखो विकास को तो हम लोग नाप नहीं सकते, ना ही तोल सकते हैं। विकास को तो केवल क्या किया जा सकता है, महसूस किया जा सकता है। विकास को आप क्या कर सकते हो, केवल मेजरमेंट कर सकते हो विकास का, ठीक है, लेकिन विकास को नापा या तोला नहीं जा सकता। क्लियर। उसके बाद देखो विकास का क्या अर्थ है। पहले तो हमने वृद्धि का अर्थ समझा, अब हम किसका अर्थ समझेंगे, विकास का अर्थ समझेंगे कि विकास का क्या अर्थ होता है। यह सार्वभौमिक प्रक्रिया है, यानी कि यूनिवर्सल प्रोसेस है। आप क्या कह सकते हो कि जो विकास है वो यूनिवर्सल प्रोसेस है। विकास की प्रक्रिया सार्वभौमिक सार्वभौमिक है, यानी कि आप यूं नहीं कह सकते कि भारत के अंदर केवल बच्चों का विकास होता है। अगर आप अमेरिका के बच्चों को देखोगे तो भी उनका ऐसे विकास होगा, अगर आप कनाडा के बच्चों को देखोगे तो भी वैसा होगा, अगर आपने रूस के बच्चों को देखा तो भी वैसा ही विकास होगा। यानी कि बच्चा पहले गर्भ के अंदर बच्चे का विकास होता है, उसके बाद बच्चे का विकास किसके अंदर होता है, इनफेंसी में होता है। किसमें होता है भाई, इनफेंसी के अंदर। पहले गर्भ में होगा, इनफेंसी में होगा, उसके बाद बच्चे का विकास किसके अंदर होता है, चाइल्डहुड के अंदर होता है, और फिर किसके अंदर होता है, फिर एडोलेसेंस के अंदर होता है। यानी कि ये लगातार चलता है, जो जन्म से लेकर जीवन पर्यंत तक अविराम। अविराम का मतलब कभी रुकता नहीं है, विराम नहीं लेता, कभी भी नहीं रुकता, उस गति से चलता रहता है। ये विकास क्या है, ये एक सार्वभौमिक प्रक्रिया है, यूनिवर्सल प्रोसेस है, जो जन्म से लेकर मृत्यु तक चलती है। क्या चीज, विकास। लेकिन वृद्धि जन्म से लेकर मृत्यु तक नहीं चलती। वृद्धि क्या होती है, वृद्धि एक समय के बाद आकर रुक जाती है। कब रुकती है, जब बच्चा कितने साल का, 18 साल का या 20 साल तक का मान सकते हो, बच्चे के अंदर वृद्धि की प्रक्रिया स्टॉप हो जाती है, रुक जाती है, वो शांत हो जाती है। उसके बाद वृद्धि नहीं होती, ना तो हड्डियां बढ़ती, ना शरीर के जो आंतरिक अंग बढ़ते, जितना बढ़ना होता है बढ़ जाते हैं। लेकिन जो विकास है वो जन्म से लेकर मृत्यु तक, आप यूं कह सकते हो कि जो विकास होता है वो वोम टू टोम्ब चलता है, वोम टू टोम्ब चलता है, यानी कि गर्भ से लेकर कब्र तक चलता है। विकास जो है वो कब से कब तक चलता है, गर्भ से लेकर कब्र तक विकास की प्रक्रिया लगातार चलती है, विकास कभी भी रुकता नहीं है। ठीक है, क्लियर बात है। क्योंकि बालक के जो है बुद्धि का विकास कभी भी कोई भी व्यक्ति कर सकता है, ठीक है ना। अपनी बुद्धि को हम कितना भी शार्प बना सकते हैं, है ना। हमारा सामाजिक दायरा कभी भी बढ़ सकता है। कोई एक व्यक्ति है, पहले समाज के अंदर ज़्यादा घुलता मिलता नहीं था, लेकिन अब वो घुल मिल रहा है, समाज के अंदर ज़्यादा अपने उसने संबंध बना रखे हैं। पहले बालक को, कोई भी व्यक्ति है उसका नैतिक विकास ज़्यादा अच्छा नहीं था, मोरल डेवलपमेंट, लेकिन अब उसका मोरल डेवलपमेंट अच्छा हो चुका है, है ना। अब वो ज़्यादा अच्छे तरीके से लोगों के साथ पेश आता है। तो ये जन्म से लेकर मृत्यु तक लगातार अविराम गति से चलती है।
उसके बाद इसका तात्पर्य क्या है? परिवर्तन की उस उन्नतिशील श्रृंखला से है जो परिपक्वता के एक निश्चित लक्ष्य की ओर अग्रसर होती है। हम लोग क्या होते हैं, डे बाय डे हम लोग डे, जो हैं वो डे बाय डे क्या होते हैं, मैच्योर होते हैं, है ना। हम लोग कहते हैं अभी कोई मान लो वृद्ध व्यक्ति है, हमने कहा अभी इस बूढ़े व्यक्ति से जो कोई सलाह मशवरा लिया जाए क्योंकि ये अनुभवी है भाई, इसके अंदर मैच्योरिटी है, है ना। अक्सर हम लोग कहते हैं ना कि ये बात किससे पूछे भाई, कोई बूढ़े बुजुर्ग से ये बात पूछ लो क्योंकि उसके अंदर क्या है, मैच्योरिटी है। तो ये कहाँ से कहाँ तक चलता है, ये आ, हमेशा मैच्योरिटी, जो परिपक्वता माना मैच्योरिटी के एक निश्चित लक्ष्य की ओर चलता है। इसका मतलब क्या है कि परिवर्तन की ऐसी उन्नतिशील, मतलब आगे बढ़ने वाली ऐसी श्रृंखला है। आप डाउन तो नहीं जाते, पीछे तो आप नहीं जाओगे, आप क्या जाओगे, आप आगे जाओगे। आगे का मतलब आप परिपक्वता की ओर बढ़ोगे। जैसे उम्र पड़ेगी बढ़ेगी आप समझदार होंगे, आपकी बुद्धि बढ़ जाएगी, आपकी नैतिकता बढ़ेगी, आपका सोचने का तरीका बड़ा हो जाएगा, है ना, आपका सामाजिक दायरा बढ़ेगा, आपके इमोशंस पहले से ज्यादा स्ट्रोंग हो जाएंगे। अब जो बच्चा पहले छोटी छोटी बात के ऊपर रोता था, अब वो कोई बड़ी बात हो तभी रोता है, नहीं तो कई बार रोता भी नहीं है, मन ही मन के अंदर दुख करके उस बात का रह जाता है। तो आपके इमोशंस है वो स्ट्रोंग होंगे, है ना। तो ये कहता है कि विकास का तात्पर्य, मतलब विकास का मतलब क्या है कि इसके अंदर परिवर्तन होता है, और परिवर्तन किसके अंदर होता है, उन्नति की ओर। आप डिक्रीज तो नहीं जाते, आप तो लोग अपने अंदर क्या करते हो, हमेशा इंक्रीज करते हो, अपने ज्ञान को, अपनी बुद्धि को क्या करते हो आप, इंक्रीज करते हो, ऊपर की ओर लेकर जाते जाते हो। तो उन्नतिशील श्रृंखला से है जो आगे बढ़ने की ओर संकेत करता है, जो परिपक्वता के एक निश्चित लक्ष्य की ओर क्या होता है, अग्रसर होती है, जो कि मैच्योरिटी के एक फिक्स गोल, कोई ना कोई तो गोल होता है हमारे जीवन का, उसकी ओर क्या करती है भाई, चलती है। ठीक है, क्लियर बात समझ में आ गई, कोई दिक्कत नहीं। चलो जी, उसके बाद बात करते हैं आगे कि हाँ जी, अब देखिए जेम्स ड्रेवर का क्या कहना है। जेम्स ड्रेवर क्या कहते हैं इस बात के बारे में। जेम्स ड्रेवर का कहना है कि विकास प्राणी में होने वाला, कोई भी प्राणी है उसके अंदर जो विकास है वो प्राणी के अंदर होने वाला प्रगतिशील परिवर्तन है, है ना, प्रगतिशील है, आगे की ओर जाएगा, जो किसी लक्ष्य की ओर लगातार निर्देशित करता है। हमारे जीवन का कोई ना कोई गोल जरूर होता है, ठीक है ना। तो ये कहता है कि विकास जो है वो प्राणी के अंदर ऐसा प्रगतिशील परिवर्तन है जो हमेशा किसी लक्ष्य की ओर, किसी गोल की ओर चलता है भाई, ठीक है ना। हम लोग अपना सामाजिक विकास ज्यादा कर लेते हैं, क्यों करते हैं, कोई ना कोई उसका क्या होता है, गोल होता है हमारा, कोई ना कोई लक्ष्य है हमारा, तभी हम लोग अपना सामाजिक विकास बढ़िया करते हैं। हम लोग नैतिकता का पालन क्यों करते हैं, क्योंकि गोल है भाई कि समाज में हमें अच्छा समझा जाए, हमें बुरा ना समझा जाए।
हमारे बारे में लोगों की धारणाएं बढ़िया हो, बुरी धारणाएं हमारे बारे में लोगों की ना हो, है ना। तो हम लोग अपने संवेगों का संवेग किसी के ऊपर प्रकट नहीं करते। क्यों नहीं करते? कि लोग हमें कमज़ोर ना समझे, लोग ये ना समझे कि देखो भी ये कितना कमज़ोर है, किस तरह से रो रहा है या यूँ कर रहा है। तो हम इनको क्या कहते हैं, किसी लक्ष्य की ओर लगातार आगे की ओर क्या करते हैं, बढ़ाते हैं, ठीक है। ये कहते हैं कि विकास की एक निश्चित प्रक्रिया होती है, एक निश्चित प्रोसेस होती है। विकास प्रोसेस के अंदर होता है। विकास की एक निश्चित क्या होती है, प्रक्रिया होती है, एक निश्चित प्रक्रिया है भाई। कैसे आप लोग विकास करते हो, शरीर का विकास अच्छा होगा तो किसका, बुद्धि का विकास भी अच्छा होगा। अगर बच्चे का शरीर बढ़िया है तो बुद्धि भी बढ़िया होगी। अगर बुद्धि का विकास अच्छा हो गया तो बच्चे का सामाजिक दायरा भी बढ़िया हो जाएगा, बच्चा समाज के अंदर भी ज़्यादा बढ़िया तरीके से पेश आएगा। समाज के अंदर उसके रिलेशन अच्छे हैं तो उसका आर्थिक विकास भी बढ़िया होगा, वो कमाई भी बढ़िया करेगा। तो ये सारे क्या है, ये सारे एक, या आप यूँ कह सकते हो इंटर रिलेटेड है, ठीक है ना। एक निश्चित प्रक्रिया है विकास की, एक फिक्स है कि जो विकास है वो किस लिए हो रहा है, आप किस लिए अपना विकास कर रहे हो। विकास सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है, बिल्कुल होता है, जनरल टू स्पेसिफिक होता है। विकास क्या होता है, विकास हमेशा जनरल टू स्पेसिफिक होता है। यानी कि जो बच्चा पहले एक किसी भी काम को ढंग से नहीं करता कर सकता था, अब वो सारे काम कर रहा है। अब वो क्या कर रहा है, सारे काम कर रहा है। एक बच्चे, एक बच्चा जो है वो पहले एक बॉल को ढंग से नहीं पकड़ सकता था, लेकिन अब वो खेल रहा है उसी बॉल के साथ। बच्चे को पहले चलना नहीं आता था, अब वो दौड़ रहा है। पहले बच्चा बोल भी नहीं पाता था, लेकिन अब तो वो बहुत ज्यादा बोलता है, है ना। बच्चा बोलता है, बच्चा जो है वो दो साल के बाद जो बच्चा है वो बोलने की प्रक्रिया सही ढंग से शुरुआत हो जाती है। अब बच्चा इतना बोलता है कि आप कहते हो चुप हो जाओ थोड़ी देर, वो चुप ही नहीं होते, पहले उनको बोलना भी नहीं आता था। तो जनरल टू स्पेसिफिक की ओर चलती है हमेशा, विशेष से सामान्य की ओर। बच्चा पहले अपने पूरे शरीर पर नियंत्रण करता है, फिर शरीर के भागों पर नियंत्रण करता है और फिर उपभागों पर। जैसे पहले पूरे बॉडी का यूज करेगा, फिर अपने हाथों का यूज करेगा और उसके बाद अपनी उंगलियों पर क्या करता है, नियंत्रण स्थापित करता है, ठीक है ना। तो बच्चा सामान्य से विशिष्ट की ओर चलेगा। बच्चे ने पहले ए बी सी डी सीख ली तो क्या वो सारी उम्र ए बी सी डी ही बोलता रहेगा? उसके बाद फिर वो उसको क्या बनाने आ जाएंगे, उसको बच्चे को वर्ड बनाने आ जाएंगे, शब्द बनाने आ जाएंगे। वर्ड बनाने आ गए तो बच्चे को फिर धीरे धीरे सेंटेंस भी बनाना आ जाएगा। तो बच्चा कहाँ चला, सामान्य से विशिष्ट की ओर चला ना, सामान्य से वो विशिष्ट की ओर चलता है। विकास का दायरा विस्तृत है, बड़ा दायरा है, लेकिन वृद्धि का दायरा क्या है, संकीर्ण है। विकास का दायरा तो बड़ा है, लेकिन वृद्धि का दायरा क्या है, छोटा है। वो तो नैरो है, ये ब्रॉड है।
क्योंकि वृद्धि का मतलब क्या होता है? वृद्धि का मतलब आप समझते हो केवल और केवल शरीर की वृद्धि से, है ना, हड्डियों का बढ़ना, मांसपेशियों का बढ़ना, ये आप केवल उसी का मतलब समझते हो। लेकिन जो विकास होता है ये एक ब्रॉड कॉन्सेप्ट है, इसका दायरा क्या है वो बड़ा विस्तृत है, बहुत बड़ा दायरा है विकास का, ठीक है ना। क्योंकि हम लोग जो विकास करते हैं वो चारों तरफ से करते हैं। पांच प्रकार का विकास तो आपको ही करवाया जाएगा, आपसे ही पढ़वाया जाएगा, ठीक है। तो इसका दायरा बड़ा है। विकास गुणात्मक परिवर्तन है। और वृद्धि क्या होती है? वृद्धि मात्रात्मक है। मात्रात्मक का मतलब क्या कि वृद्धि को नापा भी जा सकता है और वृद्धि को तोला भी जा सकता है, ठीक है ना। आप नाप सकते हो ना कि लड़की की हाइट पाँच फुट तीन इंच हो चुकी है, पाँच फुट तीन इंच लड़की की हाइट हो गई, तो आपने क्या कर लिया, नाप लिया इसको, है ना। अरे वो तो वृद्धि तो मात्रात्मक है, वो तो नापी जा सकती है। आपका भार कितना हो गया, वजन कितना हो गया, देख लो वेट कितना है, नाप सकते हो। शरीर की हड्डियां कितनी घट गई, कम हो गई, दो सौ छह हड्डियां हो गई, गिन सकते हो। आपकी हार्ट बीट कितनी है, एक मिनट में कितनी बार धड़कता है, बहत्तर बार धड़कता है, आप लोग गिन सकते हो, बताओ गिन सकते हो कि नहीं। आप कहोगे मैडम हृदय का धड़कना ये भी वृद्धि है, और क्या है, और क्या है। एक जो छोटा बच्चा होता है ना, एक मान लो कोई भी छोटा बच्चा है, तो छोटे बच्चे का जो हार्ट है, छोटे बच्चे का जो हार्ट है वो एक मिनट में एक सौ चालीस बार धड़कता है। पता है आपको एक मिनट में कितनी बार धड़केगा? एक सौ चालीस बार धड़कता है। कारण क्या होता है कि बालक का जो हार्ट होता है, छोटे बच्चे का जो हार्ट होता है वो तो होता है छोटा, लेकिन उस हार्ट तक जो ब्लड लेकर आती है वो क्या, धमनियां, वो बड़ी होती हैं। तो जो धमनियां हैं वो ब्लड ज्यादा मात्रा में लेकर आएगी। जब ब्लड ज्यादा आएगा और हार्ट छोटा है तो उसको जल्दी जल्दी पंप करना पड़ता है। हार्ट को क्या करना पड़ता है, जल्दी जल्दी ऐसे पंप करना पड़ता है, खून को प्योरीफाई करने का काम करता है हार्ट, है ना। वैसे यूं बोलने को कुछ ही बोल दो, तू मेरे दिल में रहती हो, दिल में तो क्या रहता है, हार्ट रहता है, सारा दिन प्योरीफाई करता है भाई, है ना। क्या करता है, सारा दिन प्योरीफाई करता है। तो ये मतलब इस तरह की तो खैर ये तो एक अलग सी बात है। तो बाकी हम लोग बोलते हैं कि मेरे मन में ख्याल आया है, तो ये बात भी हम गलत बोलते हैं, हमें यहाँ रखते हैं मेरे मन में ख्याल आया है। मन तो माइंड तो यहाँ पर है, मन का मतलब हर्ट थोड़ा होता है, मन का मतलब तो माइंड होता है। ख्याल माइंड में आता है, मन में थोड़ी ना आता है, है ना। तो हर्ट में कोई नहीं रहता, ये इस बात में कोई दम नहीं है, है ना। जो भी है वो दिमाग में रहता है। आप किसी बंदे को दिमाग से उतार दो उतर जाएगा, और दिमाग में बिठा लो सारा दिन उसी के ख्याल आएंगे, है ना, सारा दिन उसी के ख्याल आते हैं। तो जो बंदा है वो दिमाग में बैठता है, हार्ट में नहीं बैठते। हार्ट को तो यूं ही बदनाम कर रखा है, दिल टूट गया, बताओ दिल टूट गया तो फिर अटैक आ जाएगा, है ना। दिल टूट गया तो कहानी खत्म, फिर तो अटैक है, कह देंगे हार्ट फेल हो गया भाई, है ना। हार्ट फेल क्यों हो गया, दिल काम नहीं कर रहा, और क्या है। तो ये तो खैर फालतू कवियों की बातें हैं, है ना।
और हम, हमारी बात क्या है कि एक मिनट के अंदर बच्चे का जो हार्ट है वो कितनी बार धड़कता है? 140 बार। कारण मैंने आपको बता दिया, हार्ट छोटा होता है, धमनियां बड़ी होती है, ज़्यादा मात्रा में खून आता है, जल्दी जल्दी पंप करना पड़ता है। फिर जब बच्चा छः साल का हो जाएगा ना, छः साल का, तो देखो शरीर का विकास तो होगा ही। जब शरीर का विकास होगा तो एक मिनट के अंदर जो बच्चे का छः साल के बच्चे का हार्ट जो है वो सौ बार धड़केगा, सौ बार। आप अगर किसी छोटे बच्चे के हार्ट के ऊपर, उसके दिल के ऊपर कान लगाकर सुन लेना, ऐसे होगा धक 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 धक, बड़ी तेजी से धड़कता है। छह साल का होगा तो एक मिनट में सौ बार, तो गिन लिया ना, अरे तो गिन लिया, वृद्धि बढ़ गया हार्ट, गिन लिया। उसके बाद जब बच्चा बारह साल का होगा, बारह साल का होगा तो एक मिनट में उसका हार्ट पिचासी बार धड़केगा, क्योंकि अब फिर फिर बड़ा हो गया दिल, अरे मात्रा बड़ी हो गई, आपने गिन लिया, समझ में आई। फिर बच्चा जब सोलह साल का हो जाएगा तो एक मिनट में बहत्तर बार बच्चे का हार्ट धड़कता है। एक मिनट में कितनी बार धड़केगा? बहत्तर बार धड़कता है, ठीक है। लड़कियों का तो मेरे ख्याल से एक मिनट में सत्तर बार धड़कता है, ऐसा कुछ है, मैंने पढ़ा था एक बार। लड़कों का बहत्तर बार धड़कता है। चलो जी, ये भी मात्रा में फर्क होता है। ये गुणात्मक है जी, ये क्या है? ये गुणात्मक है। क्या गुणात्मक है? विकास। विकास गुणात्मक परिवर्तन है, यानी कि बच्चे के अंदर मात्रात्मक नहीं, मतलब गुणात्मक वो होता है जिसको आप नाप नहीं सकते, तोल नहीं सकते, आप महसूस कर सकते हो, और मात्रात्मक वो होता है जिसको आप नाप व तोल सकते हो, ठीक है भाई। उसके बाद देखो, जैसे विकास से क्या होता है, विकास से एक तो होता है भाई क्वांटिटिव, मात्रात्मक परिवर्तन होता है। मैंने आपको यहाँ पर क्लियर भी कर दिया आपके लिए कि कहीं आप बाद में पजल ना हो जाओ। एक तो होता है मात्रात्मक परिवर्तन, एक होता है गुणात्मक। मात्रात्मक को आप लोग क्या बोलते हो? क्वांटिटिव। गुणात्मक को बोलते हैं क्वालिटेटिव, ठीक है ना। तो ये जो क्वांटिटेटिव है इसके अंदर हाइट बढ़ती है, भार बढ़ता है, शरीर का आकार, शेप बढ़, शरीर की शेप चेंज हो गई, साइज बढ़ गया, यानी कि सीधी सी बात है स्ट्रक्चर में चेंज हो जाता है, तो वो क्या है? वो मात्रात्मक है। अगर हम गुणात्मक की बात करें तो वे ऑफ डूइंग कैपेसिटी है ना, ये तरीका है एक कैपेसिटी यानी कि क्षमता को करने का। आप किसी काम को करने की आपके अंदर कितनी क्षमता है, ये क्या है? ये क्वालिटेटिव है, ये गुणात्मक है। आप इसको फंक्शनल चेंज बोल सकते हो। हाथ से जो काम पहले नहीं हो सकता था अब हाथ उस काम को कर रहा है। पैर से जो बच्चा चल भी नहीं सकता था आज वो दौड़ रहा है, ठीक है ना। जब एक बच्चे का जन्म होता है ना, तो जन्म के बाद बच्चे को दो महीने तक, या आप एक, हाँ दो महीने तक मान सकते हो कि दो महीने तक जो बच्चा है वो क्या नहीं कर सकता, वो अपनी दृष्टि को बांध नहीं सकता, किसी एक चीज के ऊपर नहीं देख सकता, ठीक है। जन्म के बाद लगभग आठ घंटे के बाद बच्चे की आंखें काम करने सही मायने में स्टार्ट होती है, ठीक है। तो ये जो फंक्शन के अंदर चेंज आ रहा है, बॉडी के फंक्शन के अंदर जो चेंज आ रहा है वो क्या है, वो गुणात्मक है, वो क्वालिटेटिव है। समझ में आया? वो क्या है, वो क्वालिटेटिव है। तो आपको इन दोनों के अंदर फर्क समझ में आना चाहिए कि क्वांटिटेटिव क्या है और क्वालिटेटिव क्या है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि बच्चे की वृद्धि और विकास के अंदर क्या होता है जी अंतर, ठीक है ना, इन दोनों के अंदर अंतर क्या है। अभी वैसे तो हमने समझ ही लिया, लेकिन इनको वन बाय वन करके भी अब समझ लेंगे, ठीक है। यहाँ से आपको बिल्कुल सारी बातें बिल्कुल क्लियर हो जाएंगी। वृद्धि क्या है, मात्रात्मक भी है और परिमाणात्मक भी परिवर्तन है। वृद्धि को हम नाप सकते हैं, तोल सकते हैं, गिन सकते हैं और इसको महसूस भी कर सकते हैं, क्योंकि हड्डी बढ़ गई, वृद्धि महसूस हो रहा है। विकास क्या है, परिमाणात्मक के साथ साथ गुणात्मक परिवर्तन भी है। गुणात्मक क्या होता है कि जब काम करने की क्षमता बढ़िया हो जाती है, किसी भी काम को करने की जब क्षमता बच्चे के अंदर आ जाती है, बढ़िया क्षमता हो गई, तो वो गुणात्मक परिवर्तन होता है। तो ये परिमाणात्मक के साथ साथ गुणात्मक परिवर्तन भी है, क्या, विकास, ठीक है। उसके बाद वृद्धि का मतलब शारीरिक परिवर्तन से संबंधित है। वृद्धि केवल फिजिकल चेंजेस से संबंधित है, लेकिन विकास का मतलब शारीरिक, मानसिक, व्यवहारिक सब प्रकार का जो परिवर्तन होता है वो विकास क्या है, उससे संबंधित है। आपके अब मैं इसको ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रही भाई, क्योंकि मैंने ये सारी की सारी बातें आपको एक्सप्लेन कर रखी है, ये सारी की सारी मैंने कर दी। अब आपको ज़्यादा हेडेक लेने की जरूरत नहीं है, बस इतना याद रखो कि वृद्धि मात्रात्मक और परिमाणात्मक है, विकास परिमाणात्मक है और क्या है, गुणात्मक है। परिमाणात्मक के साथ क्या है, ये गुणात्मक भी है। बस इतना बात याद रखोगे तो यहाँ से आपकी बात बन जाएगी, ठीक है। उसके बाद देखो भाई, अगली बात हमारी क्या है कि जो वृद्धि है इसका मापन सही से किया जा सकता है। आप कह सकते हो ये नैरो डोमेन है। डोमेन का मतलब क्या है, पक्ष। ये एक ऐसा डोमेन है जो नैरो है, इसका मापन किया जा सकता है, माप सकते हो वृद्धि को, लेकिन विकास को नहीं माप सकते। इसको मापना बड़ा कठिन है। इसका अवलोकन करते हैं, इसको देखते हैं, ये ब्रॉड डोमेन होता है, ये बड़ा डोमेन है भाई, ठीक है। इसमें संरचनात्मक परिवर्तन शामिल है। जो वृद्धि होगी ना, उसके अंदर हमारे स्ट्रक्चर में परिवर्तन आएगा। एक बच्चे के शरीर को देखो और हम लोग अपने बड़ों के शरीर को देखते हैं तो हमारे स्ट्रक्चर के अंदर चेंज आ चुका है। बच्चे की हड्डियां बिल्कुल नरम होती है, सॉफ्ट होती हैं, लचीली होती हैं, लेकिन हमारी हड्डियों में कड़ापन है। बच्चा अपने पैर के अंगूठे को मुंह में लेकर सारा दिन खेलता रहता है। क्या आप ले सकते हो अपने पैर के अंगूठे को मुंह में? नहीं लिया जाएगा, कोशिश करके देख लेना चाहिए।
है ना। और एक समय के बाद क्या हो जाती है, ये रुक भी जाती है। इसमें प्रकार्यात्मक परिवर्तन शामिल है, यानी कि फंक्शनल। प्रकार्यात्मक का मतलब क्या होता है, फंक्शनल। इसके अंदर फंक्शनल परिवर्तन होते हैं, शरीर के जितने भी फंक्शन है काम करते हैं, हाथ पैर नेत्र सबके अंदर परिवर्तन हो जाता है। और ये क्या चलता है भाई, ये निरंतर चलता है। जो वृद्धि है ना वो क्या चलती है, वो निरंतर चलती है, ठीक है। उसके बाद बात कर, जो विकास निरंतर चलता है, सॉरी, ठीक है ना, समझ में आ गया, आ रहा होगा आपको। उसके बाद देखो अब हम आगे बात करते हैं, अगला हमारा पॉइंट क्या है कि वृद्धि का, वृद्धि का न तो कोई निश्चित क्रम है, न तो कोई निश्चित क्रम है और न ही इसकी निश्चित दिशा है। ऐसे थोड़ी ना कि भाई अब बच्चे के शरीर का विकास हो रहा है तो बुद्धि का रुक गया, अब बच्चे के सामाजिक, जो सामाजिक विकास हो रहा है बच्चे का तो नैतिक रुक गया, ऐसे थोड़ी ना। अरे कोई क्रम थोड़ी ना है। हाँ ये बात ठीक है कि ये इंटर रिलेटेड है, शरीर अच्छा होगा तो बुद्धि अच्छी होगी, बुद्धि अच्छी होगी तो समाज का विकास अच्छा होगा, सामाजिक विकास अच्छा होगा, सामाजिक विकास अच्छा है तो आर्थिक विकास भी अच्छा होगा, संवेगात्मक विकास भी अच्छा होगा, नैतिक विकास भी अच्छा होगा। इंटर रिलेटेड तो जरूर है, लेकिन एक बात यह है कि ये इनका कोई क्रम नहीं है। आप यूं नहीं कह सकते कि आज तो बच्चे की बुद्धि बढ़ेगी शरीर नहीं बढ़ेगा। आप यूं नहीं कह सकते कि आज तो बच्चा जो है ना, बच्चे का सामाजिक दायरा बढ़ेगा, बच्चे का नैतिक विकास आज नहीं होगा भी वो कल होगा। कोई निश्चित क्रम नहीं है और ना ही कोई दिशा इसकी निश्चित है। विकास में एक निश्चित क्रम होता है, होता है कि पहले क्या होता है, पहले होता है गर्भस्थ शिशु, पहले गर्भावस्था होती है, अरे निश्चित क्रम है भाई। उसके बाद क्या आती है, उसके बाद शैशवावस्था आ जाती है, यानी कि इन्फेंसी वाली अवस्था आ जाती है। शैशवावस्था के बाद क्या है, बाल्यावस्था, बाल्यावस्था के बाद क्या आती है, किशोरावस्था, फिर आती है आप अडल्ट हो जाते हो, है ना। तो ये इसका निश्चित क्रम होता है और इसकी दिशा भी निश्चित है। आपको पता है कि अब बच्चे ने अगर बैठना शुरू कर दिया तो वो धीरे धीरे खड़ा भी होना सीखेगा, एक दिशा भी निश्चित है। अगर आपको पता है कि बच्चा अब स्कूल में जा रहा है और बच्चे को मैडम ए बी सी डी सिखा रही है तो उसको पढ़ना भी आ जाएगा कुछ समय के बाद। तो विकास में एक क्रम भी निश्चित होता है और दिशा भी क्या होती है, दिशा भी इसकी निश्चित होती है। इसकी दिशा भी क्या होती है अभी, निश्चित होती है। ठीक है अभी क्लियर बात। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में, Development के बारे में भी पढ़ेंगे थोड़ा बहुत आगे, थोड़ा बहुत जो हमारा रह गया। बाकी ये बातें आपको क्लियर है कि वृद्धि क्या है, विकास क्या है और ये परिपक्वता क्या है, इनके बारे में आप मोटी मोटी बातें सारी समझ चुके हो, लेकिन इनके बारे में थोड़ा बहुत मैं और भी आपको बता दूंगी, ठीक है। लेकिन वो हम लोग क्या करेंगे, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर करेंगे, ठीक है। चलिए जी, आप सभी का thank you, सभी का धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।